हम आपको बता दें, कर्नाटक में कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, पिछले लंबे समय से चला रहा कर्नाटक का नाटक अब खत्म हो गया है। ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि जो तस्वीर साफ होनी थी, अल्पमत में आ गई सरकार और ऐसे में सरकार गिर चुकी है। जो बीजेपी का दावा था वो यहां पूरा होता हुआ नजर आया। बहुमत से नौ वोट कम मिले हैं कुमारस्वामी को और नौ वोटों के चलते यहां पर कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है। आपको बता दें कि पंद्रह बागी विधायक शामिल नहीं हुए और ये लाइव तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। कर्नाटक में कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है। विधानसभा में पक्ष विपक्ष की गिनती वोटों की जो होनी थी वो पूरी हो चुकी है। बहुमत के लिए जो आंकड़ा चाहिए था कुमारस्वामी को, उससे नौ वोट कम मिले हैं और ऐसे में जो दावा भारतीय जनता पार्टी की ओर से किया जा रहा था कि सरकार अल्पमत में है, सरकार गिरेगी अगर फ्लोर टेस्ट होता है तो, और यहां पर हालांकि बुधवार तक का समय मांगा था कुमारस्वामी ने, यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, मुंबई तक इस मामले ने लगातार तूल पकड़ा और ऐसे में आज तस्वीर साफ हो चुकी है, कर्नाटक में कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। पिछले कई दिनों से कर्नाटक की तस्वीर पर पूरे देश की निगाहें टिकी हुई थी। भारतीय जनता पार्टी लगातार ये दावा कर रही थी कि सरकार अल्पमत में है, ऐसे में फ्लोर टेस्ट होना चाहिए। हालांकि लगातार कुमारस्वामी ने ये कोशिश की, जो बागी विधायक थे उनको भी मनाने की कोशिश हुई थी, लेकिन इन सब के बीच जो फ्लोर टेस्ट हुआ है उसमें नौ वोटों की कमी के चलते कुमारस्वामी की सरकार गिर गई है। अब ऐसे में आगे की तस्वीर क्या होगी ये भी दिलचस्प होगा। हालांकि नाटक खत्म इसलिए नहीं हम कह सकते हैं क्योंकि अभी तस्वीर बाकी है। कुमारस्वामी की सरकार तो गिर गई है, लेकिन आगे अब बीजेपी का क्या रिएक्शन होगा, क्या एक्शन होगा, ये देखना बाकी होगा। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, ये तस्वीरें आपके सामने। कर्नाटक में फ्लोर टेस्ट होने के दौरान कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है। कुमारस्वामी सरकार को बहुमत से नौ वोट कम मिले हैं। कांग्रेस के जो विधायक थे वो भी लगातार यहां पर तेवर दिखाते हुए नजर आए थे, पंद्रह बागी विधायक। और इसके चलते आपको बता दें तेईस मई दो हज़ार अठारह को यहां पर ये गठबंधन की सरकार बनी थी और आज बहुमत पूरा न होने के चलते कुमारस्वामी की सरकार गिर गई। विधानसभा में पक्ष विपक्ष के वोटों की गिनती पूरी हुई। लगातार सभी की निगाहें इस पर थी। येदियुरप्पा को सभी विधायकों ने बधाई दी है। यानी देखिए, एक तस्वीर यहां साफ होती नजर आ रही है, क्योंकि यही कहा जा रहा था कि अगर कुमारस्वामी की सरकार गिरती है तो येदियुरप्पा ही होंगे जो भारतीय जनता पार्टी की ओर से मुख्यमंत्री बनेंगे, अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार यहां पर बनती है तो। तो निश्चित तौर पर अगर हम आंकड़े की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही है कि उसके पास वो आंकड़े हैं। हालांकि फ्लोर टेस्ट पहले से फ्लोर टेस्ट होने से पहले ही भारतीय जनता पार्टी ने यह दावा कर दिया था कि हमारे पास बहुमत है जिससे सरकार बन सकती है। और इस बीच विधायकों के द्वारा येदियुरप्पा को बधाई देना यह बताता है कि निश्चित तौर पर जो दावे भारतीय जनता पार्टी की ओर से किए जा रहे थे वो यहां पर पूरे होते हुए नजर आ रहे हैं। कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है और अब आगे भारतीय जनता पार्टी क्या कुछ अपना फैसला लेती है, किस तरीके की तस्वीर सामने आती है, ये देखना होगा। फिलहाल ये बेहद महत्वपूर्ण बात आपको बता दें कि जो बहुमत चाहिए था कुमारस्वामी को, उससे नौ वोट कम मिले हैं उनको जब उनका फ्लोर टेस्ट हुआ तो। हालांकि खबर यह भी थी कि उन्होंने बुधवार तक का समय मांगा था स्पीकर से, लेकिन चूंकि कोर्ट का भी उधर से दबाव देखने को मिल रहा था, हालांकि बीच में खबरें यह भी आई कि जो बागी विधायक हैं उन्होंने अपने तेवर कुछ नरम भी किए थे। उन्होंने कहा था कि हालांकि जब ये पूरा मामला सिमट जाएगा तब वो यहां पर पहुंच जाएंगे।
का एक नमूना पेश किया है वो बिल्कुल काबिल तारीफ है, क्योंकि वो बहुत अच्छी तरह से जानते थे, बार बार पूरे सदन के अंदर में विषयों को लेकर के उनको उकसाया जाता था ताकि कुछ इस तरह की स्थिति तैयार हो, ताकि सदन में की, की कार्रवाई में खलल पड़े और उसको एडजर्न कर दिया जाए और तारीखों को बढ़ाया जाए। लेकिन इसमें बहुत सब्र का बना के रखा येदियुरप्पा और पूरी भारतीय जनता पार्टी ने इस पूरे मामले के अंदर में। और कल रात आपको याद होगा कि रात बारह बजे तक वो बैठे थे, करीब ग्यारह बजे के आसपास येदियुरप्पा ने कहा था कि थोड़ा डिनर का के लिए आप ब्रेक कर दें। कहा गया कि खाना उपलब्ध नहीं है, हम इसको कल तक के लिए टाल देते हैं, लेकिन फिर भी वो सब्र से बैठे। उन्होंने कहा कि नहीं, हम इंतजार करेंगे, आप बारह बजे रात तक भी चलाइए, लेकिन आज फैसला हो जाना चाहिए। तो कल कुल मिलाकर के येदियुरप्पा के लिए एक तरह से वो फिर सत्ता में वापस आ, आ सकते हैं, क्योंकि अब उनके पास जो है, अब ये जो त्याग पत्र जब मुख्यमंत्री अपना राज्यपाल को सौंपेंगे तो निश्चित रूप से येदियुरप्पा जो है सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे। फिलहाल जो सदन का स्ट्रेंथ है उस हिसाब से येदियुरप्पा के पास आंकड़े हैं।
तो देखिए, एक बेहद महत्वपूर्ण बात यहां पर यह भी समझने वाली है, ये हम अगर तारीख की बात करते हैं तो तारीख बेहद महत्वपूर्ण हो जाती है। तेईस मई दो हज़ार अठारह को सरकार बनी थी, लगभग एक साल दो महीने यानी कि चौदह महीने ये सरकार चली है। तेईस जुलाई का आज वक्त है, यानी तारीख वही है, तारीख वही है, लगभग एक साल दो महीने सरकार चली है। नौ वोटों की कमी होने के चलते कुमारस्वामी को यहां पर सरकार गंवानी पड़ी। विधानसभा में पक्ष विपक्ष के वोटों की जब गिनती पूरी हुई तो नौ वोट जिसके लिए उनको बहुमत को जो वोट चाहिए थे उसमें से नौ वोटों की कमी देखने को मिली, जिसके चलते यहां पर उनको हार का सामना करना पड़ा है। हम कह सकते हैं सरकार गिर चुकी है। विक्ट्री का साइन यहां पर भारतीय जनता पार्टी की ओर से दिखाया गया है, जो उनके विधायक थे उनकी ओर से दिखाया गया है। जाहिर है कि येदियुरप्पा पहले से ही उनके चेहरे पर खुशी नजर आ रही थी, क्योंकि अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो लगभग यह तय था कि येदियुरप्पा ही मुख्यमंत्री होंगे अगले।
विशेषकर जो पी डब्ल्यू डी मिनिस्टर रेवन्ना जो HD Kumaraswamy के भाई हैं उनके प्रति ज़्यादा थी, उन, उनका जो बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस था वो उनको पसंद नहीं था। तो देखना होगा कि अब कांग्रेस हालांकि थोड़ी देर पहले मना कर चुकी है कि उन्होंने साथ नहीं दिया है, ऐसे में हम उनको पार्टी में वापस नहीं लेंगे, तो उनके अभी भविष्य पर थोड़ी देर में फैसला जरूर होगा, इसके लिए कुछ इंतजार करना पड़ेगा।
तो विधायकों के भविष्य पर थोड़ी देर में फैसला होगा। कांग्रेस ने यह कह दिया है, चूंकि जिन विधायकों का साथ चाहिए था उन्होंने साथ नहीं दिया है, बागी तेवर दिखाए हैं, मुंबई को मुंबई के होटल में लगातार वो रुके हुए थे। ये लाइव तस्वीरें विधानसभा से इस वक्त सबसे पहले जी राजस्थान आप तक पहुंचा रहा है। इन तस्वीरों को आप देख सकते हैं। तेईस मई दो हज़ार अठारह को कुमारस्वामी ने जब शपथ ग्रहण की थी, वो तस्वीर भी वाकई पूरे देश में उसने एक मैसेज दिया था। तमाम वो पार्टियों के दिग्गज वहां पर पहुंचे थे और आज तेईस जुलाई का वो दिन है जब कुमारस्वामी की सरकार गिर चुकी है। अल्पमत में थी सरकार और अब विक्ट्री का साइन दिखाया।